गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग काव्य में कबीरदास जी का पद पढ़ेंगे, पहला पद पढ़ेंगे। पहला पद है, हम तो एक एक करी जाना, दो कहे तिन्ही को दो जग, जिन नाहिन पहचाना। एक पवन एक ही पानी, एक ज्योति समाना। एक खाक गढ़े सब भांडे, एक कोहरा साना। जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, अगिन न काटे कोई। सब घटि अंतर तू ही व्यापक, धरे स्वरूप सोई। माया देख के जगत लुभाना, काहे रे नर गरबाना। निर्भय भया कछु नहीं व्यापै, कहे कबीर दीवाना। इस पद में कबीरदास जी ने ईश्वर के सर्वव्यापी होने का वर्णन किया है। कबीरदास जी ने बताया है कि समस्त सृष्टि में ईश्वर व्याप्त है। ईश्वर इस संसार के प्रत्येक कण में विद्यमान है। वह ज्योति स्वरूप सभी जड़ चेतन पदार्थों में विद्यमान है। उन्होंने बताया है, हम तो एक एक कर जाना। हम तो यानी खुद ने अपने को कहा है। कबीरदास जी कहते हैं कि हम यह समझ गए हैं, हम यह भली प्रकार जान गए हैं कि वह ईश्वर एक ही है, वह परम पिता परमेश्वर एक ही है। दो कहे तिन को जो दो जग, जिन नाहिन पहचाना। दो जग दो जग माने होता है नर्क। जो लोग दो कहा यानी जो ईश्वर को एक से अधिक मानते हैं या अनेक मानते हैं, उनके लिए कहा गया है कि जो लोग यह नहीं जानते, वे ही इस संसार में स्वर्ग नरक का भेद करते हैं। उन्हीं के लिए इस संसार में स्वर्ग व नरक दो अलग अलग स्थान हैं। एक पवन एक ही पानी, एक ज्योति समाना। पवन पवन माने होता है हवा, वायु। ज्योति माने प्रकाश। कबीरदास जी कहते हैं कि वह ईश्वर समस्त प्राणियों को एक ही समान हवा, एक ही समान पानी और एक ही समान प्रकाश प्रदान करता है और सभी प्राणियों को एक समान देखता है। सभी लोगों पर अपनी कृपा दृष्टि एक जैसी रखता है।
एक खाक गढ़े सब भांडे, एक कोहरा साना। खाक खाक माने मिट्टी, गढ़े माने बनाना, भांडे माने होता है बर्तन, कोहरा कुम्हार, साना माने मिलाकर। कि जिस प्रकार कुम्हार एक ही मिट्टी से अनेकों प्रकार के बर्तन बनाता है, अनेकों प्रकार के पात्र बनाता है, उसी प्रकार एक ही ईश्वर विभिन्न प्रकार के मनुष्यों को, विभिन्न प्रकार के प्राणियों को बनाता है। जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, अगिन न काटे कोई। बाढ़ी बाढ़ी माने बढ़ई। बढ़ई किसका काम करता है? लकड़ी का। काष्ठ काष्ठ माने लकड़ी। अग्नि अग्नि को कहा गया है। जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, अगिन न काटे कोई। कबीरदास जी कहते हैं कि जिस प्रकार बढ़ई लकड़ी को तो काट सकता है, लकड़ी को काट कर उसकी अनेकों वस्तुएँ बना सकता है, किंतु वह अग्नि को नहीं काट सकता। उसी प्रकार एक ही ईश्वर को कोई बांट नहीं सकता। कहने का तात्पर्य है कि यह मानव शरीर पाँच तत्वों से मिलकर बना है, पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि और आकाश। तो अग्नि, वायु ये सारे सब किसके स्वरूप हैं? ईश्वर के स्वरूप हैं। तो कवि ने बताया है कि यह मानव शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है और इन सभी तत्वों में ईश्वर का वास है, परमात्मा विद्यमान है। उस ईश्वर को कोई अलग नहीं कर सकता, परमात्मा को कोई अलग नहीं कर सकता। सब घट अंतर तू ही व्यापक, धरे स्वरूप सोई। वह प्रभु, वह ईश्वर सभी प्राणियों के अंदर विद्यमान है और सबके अंदर वह अलग अलग रूप को धारण करता है। स्वरूप माने होता है स्वरूप, अंतर माने अंदर। सब घट अंतर तू ही व्यापक, धरे स्वरूप सोई। कबीरदास जी कहते हैं कि वह ईश्वर सभी प्राणियों के अंदर विराजमान है, स्थित है और सभी प्राणियों के अंदर ही वह अलग अलग स्वरूप धारण करता है। माया देख के जगत लुभाना, काहे रे नर गरबाना। माया यानी मोह माया को कहा गया। कबीरदास जी कहते हैं कि यह संसार मोह माया का बंधन है, यह माया से ग्रस्त है। इस संसार में स्वयं को न डालकर ईश्वर की भक्ति में लीन रहना चाहिए। यह संसार मोह माया का है और इस संसार के मोह माया में जो फंस जाता है वह उसमें से निकल नहीं पाता है।
काहे रे नर गरबाना, हे मनुष्य, गर्वाना माने गर्व करना, अहंकार करना। हे मनुष्य, तुम इतना गर्व क्यों करते हो, इतना अहंकार क्यों करते हो? यह संसार मिथ्या है, झूठा है, इसमें कुछ भी वास्तविक नहीं है। इसलिए तुम इस संसार के मोह माया में मत पड़ो। तुम जितना ही इसके मोह माया में जाओगे, उतना ही तुम दुखी रहोगे। निर्भय भया कछु नहीं व्यापै, कहे कबीर दीवाना। कबीरदास जी स्वयं को दीवाना बताते हुए कहते हैं कि मैं तो निडर होकर, निर्भय होकर इस संसार में घूमता हूँ, भ्रमण करता हूँ। मैं इस मोह संसार के मोह माया में नहीं फंसता हूँ, मैं ईश्वर की भक्ति में ही लीन रहता हूँ। फिर से देख लीजिए। हम तो एक एक करी जाना, दो कहे तिन कही को दो जग, जिन नाहिन पहचाना। कबीरदास जी कहते हैं कि हमने ईश्वर को समझ लिया है, ईश्वर की महत्ता को जान लिया है, ईश्वर के बारे में जान लिया है कि वह ईश्वर एक ही है, वह परम पिता परमेश्वर परमात्मा एक ही है, वह अलग नहीं है या उसके कोई अलग रूप नहीं है। दो कहे तिन्ही को जो दो जग, जिन नाहिन पहचाना। जो लोग ईश्वर के महत्व को नहीं समझते, जो लोग यह नहीं जानते हैं, वे ही इस संसार में स्वर्ग और नरक का भेद करते हैं। उन्हीं के लिए स्वर्ग व नरक दो अलग अलग स्थान हैं। एक पवन एक ही पानी, एक ही ज्योत समाना। कवि कहते हैं कि ईश्वर संसार के समस्त प्राणियों को एक ही समान वायु, एक ही समान पानी और एक ही समान प्रकाश प्रदान करता है। सभी प्राणियों को एक समान देखता है, अपनी कृपा दृष्टि एक समान रखता है। फिर वह ईश्वर अलग कैसे हो सकता है? उसका एक ही रूप है। एक खाक गढ़े सब भांडे, एक कोहरा साना। जिस प्रकार कुम्हार एक ही मिट्टी को मिलाकर अनेकों प्रकार के बर्तन बनाता है, अनेकों प्रकार के पात्र बनाता है, अनेकों प्रकार के रूप रंग देता है, उसी प्रकार वह एक ही ईश्वर इस संसार में विभिन्न प्रकार के प्राणियों का निर्माण कर, करता है, विभिन्न प्रकार के मनुष्यों को बनाता है और सभी को एक समान देखता है। जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, अगिन न काटे कोई। जिस प्रकार बढ़ई लकड़ी को काटकर उसकी अनेकों वस्तुएँ बनाता है, वह लकड़ी को काट सकता है क्योंकि लकड़ी भौतिक वस्तु है, किंतु अग्नि को नहीं काट सकता।
अर्थात यह मानव शरीर पंच तत्वों से मिलकर बना है। पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश, ये पांच तत्व मानव के शरीर में विद्यमान हैं और इन सभी तत्वों में ईश्वर की उपस्थिति है, परमात्मा की उपस्थिति है, परमात्मा विद्यमान है और इसलिए उस परमात्मा को इस शरीर से अलग नहीं किया जा सकता। सब घट अंतर तू ही व्यापक, धरे स्वरूप सोई। अंतर माने अंदर, स्वरूप माने स्वरूप। वह परमात्मा, वह ईश्वर सभी व्यक्तियों के अंदर विद्यमान है, सभी प्राणियों के अंदर विद्यमान है और सबके अंदर वह अलग अलग स्वरूप धारण करता है। माया देख के जगत लुभाना, काहे रे नर गरबाना। यह संसार माया से ग्रस्त है, मोह माया में बंधा हुआ है। इस संसार के मोह माया में नहीं पड़ना चाहिए, बल्कि ईश्वर की भक्ति में लीन रहना चाहिए। काहे रे नर गरबाना। कवि कहते हैं कि मनुष्य, तुम इतना गर्व क्यों करते हो, इतना अहंकार क्यों करते हो? यह संसार भौतिक है, नश्वर है, मिथ्या है, इसमें कुछ भी वास्तविक नहीं है। तुम इसमें लिप्त रहोगे, इस मोह माया में पड़ोगे तो दुखी रहोगे। निर्भय भया कछु नहीं व्यापै, कहे कबीर दीवाना। कबीर दास जी स्वयं को दीवाना बताते हुए कहते हैं कि मैं निडर होकर, निर्भय होकर इस संसार में घूमता हूँ, भ्रमण करता हूँ, विचरण करता हूँ, इस संसार के मोह माया में नहीं फंसता हूँ और मैं ईश्वर की भक्ति में ही लीन रहता हूँ, ईश्वर का ही स्मरण करता हूँ।